जय हिंद दोस्तों, आप सभी का Chitrankan fine art study centre में स्वागत है। जैसा कि मैंने बहुत सारे वीडियो बनाया एनसीईआरटी बेस पे, जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आज जो वीडियो हम बनाएंगे, जो आप पीछे पेंटिंग देख रहे हैं, इसके बारे में कि इस पेंटिंग की क्या खास महत्व है, किस आर्टिस्ट ने बनाया, शासक कौन है और ये कहाँ पे संग्रहित है। चलिए स्टार्ट करते हैं हम इसको। ये देखिए, इसका जो टाइटल है इस पेंटिंग का वो है आपका कबीर एवं रैदास। कबीर एवं रैदास। इस पेंटिंग के बनाने के पीछे का कारण क्या है कि शाहजहां का पुत्र जो था वो था दारा शिकोह। दारा शिकोह जो है संत और सूफियों को बड़ा सम्मान और आदर देता था। उसी के आग्रह पर 1640 ईस्वी में जो है इसको बनाया गया था। 1640 ईस्वी में इसको बनाया गया था और शाहजहां के समय बनाया गया था। शासक जो थे वो थे आपका शाहजहां। अब जिस आर्टिस्ट ने इसको बनाया है उसका नाम है उस्ताद फकीर उल्ला खां। उल्ला खां। इसका देखेंगे, इस चित्र का जो माध्यम है वो माध्यम है आपका कागज पर जल रंग। तकनीकी इसकी है, तकनीकी आपकी है टेम्परा तकनीकी। संग्रह इसका है राष्ट्रीय संग्रहालय, संग्रहालय नई दिल्ली में। देखिए इस चित्र की क्या खास विशेषता है। बीच में आप देख रहे हैं कबीर को बनाया गया है, जो आपकी कुछ इनकी पसलियां भी दिख रही हैं। बीच में देखिए इनके नग्न अर्धनग्न अवस्था में बनाया गया है और इनकी पसलियां भी दिख रही हैं। देखिए साधारण ढंग से इसके बनाया गया है, पूरा पूरा पसलियां दिख रही हैं। पीछे देखिए आपके झोपड़ी बनाए गए हैं। झोपड़ी जो है आपका भूरा काला रंग से बनाया गया है और सफ़ेद रंग से आपको बनाया है खास करके। देखिए यहाँ पे रैदास जो है दरी पे बैठे हुए हैं, आपस में कुछ विशेष बातों पे विमर्श कर रहे हैं। काफ़ी गहन चिंता वाली बात हो रही है यहाँ पे विशेष करके। देखिए इसके जो हाशिए बनाए गए हैं वो काफ़ी चौड़े बनाए गए हैं। आर्टिस्ट जो वो काफ़ी जो है चौड़ा बनाया गया है। तो इसमें भूरे रंग का सबसे ज़्यादा अधिकतर है, अधिकता दिखाया गया है। तो ये रहा कबीर एवं रविदास के चित्र की कुछ खास विशेषता। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much. फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।